हेलो गाइस, आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज अपन जानेंगे veterinary ahdp यानी द्विवर्षीय पशुपालन डिप्लोमा जो कोर्स होता है जिसमें बारहवीं के परसेंट से आपको एडमिशन मिलता है, उसकी 2022 की कट ऑफ जानेंगे कि कितनी क्या 2022 की कट ऑफ जा सकती है। तो सबसे पहले देखिए, कई सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि मेरी इतनी परसेंट है, मेरे को कौन सा कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट के लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है, प्राइवेट के लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो कट ऑफ से संबंधित आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगे। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि देखिए, ये कोई ऑफिशियल कट ऑफ नहीं है, बीकानेर यूनिवर्सिटी की ओर से कोई भी ऑफिशियल कट ऑफ रिलीज नहीं करी जाती। जब आप काउंसलिंग करवाएंगे तो उसके बाद वो आपका डायरेक्ट रिजल्ट डिक्लेयर करते हैं, ये नहीं कि वो कट ऑफ रिलीज करेंगे पूरी, डायरेक्ट आपका खुद का रिजल्ट आप देख सकते हैं कि आपको कॉलेज अलॉट हुआ है या नहीं हुआ। तो ये कट ऑफ है, ये ऑफिशियल कट ऑफ नहीं है, हमारे अकॉर्डिंग ही आपको ये बताई जा रही है, कई सालों का एक्सपीरियंस है उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको ये बताऊंगा। तो सबसे पहले देखिए, बात करें तो गवर्नमेंट कितनी कॉलेज है और प्राइवेट कितनी कॉलेज है। veterinary ahdp की पांच तो Govt College है, बाकी लगभग पिचहत्तर के लगभग है प्राइवेट कॉलेज है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि कितनी गवर्नमेंट है कितनी प्राइवेट है। अब बात करते हैं Govt College की कितनी कट ऑफ जा सकती है। तो देखिए, आपकी कैटेगरी कोई सी भी हो, चाहे आपकी एससी हो, एसटी हो, एमबीसी हो, ईडब्ल्यूएस हो या जनरल हो। बात करें कट ऑफ की Govt College के लिए, तो यदि आपके बारहवीं में है लगभग 85 से ऊपर आपके परसेंट है तो आप उम्मीद रख सकते हैं कि आपको Govt College मिल सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट के केवल पांच ही कॉलेज है तो इनकी कट ऑफ है लगभग 85 से ऊपर तो जाएगी जाएगी। बाकी कम ज़्यादा एक दो परसेंट का डिफरेंट हो सकता है, ये कैटेगरी के ऊपर डिपेंड करता है। कैटेगरी के डिपेंड की बात करें तो एक दो या तीन इतना ही अंतर रहता है, बाकी ज़्यादा कोई इनमें डिफरेंट नहीं रहता कैटेगरी के ऊपर। तो यदि आपके बारहवीं में 85 से ऊपर है तो आप उम्मीद रख सकते हैं कि आपको Govt College मिल सकता है। और लास्ट ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर भी 85 से ऊपर ही है Govt College मिला था। कि गाइस बात करें प्राइवेट कॉलेज की कट ऑफ की, प्राइवेट कॉलेज की कितनी कट ऑफ जाती है, तो यदि आपके ट्वेल्थ में लगभग सत्तर से ऊपर आपके परसेंट है तो आप उम्मीद रख सकते हैं कि आपको प्राइवेट कॉलेज मिल सकता है। बाकी जिनके सत्तर से कम है वो उम्मीद छोड़ दीजिएगा कि आपको प्राइवेट कॉलेज है काउंसलिंग से मिल जाएगा। यदि आपके सत्तर से भी कम है और आप करना चाहे तो आप डायरेक्ट पेमेंट सीट पे एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन आप यदि चाहते हैं कि काउंसलिंग से कॉलेज ले आप प्राइवेट, तो आपके सत्तर से ऊपर परसेंट है तब ही उम्मीद रखिएगा, क्योंकि लास्ट ईयर लगभग इतनी ही गई थी, इससे ऊपर ही गई थी, इससे कम बिल्कुल भी उम्मीद ना रखिएगा। बाकी कोई स्पेशल कैटेगरी हो जैसे पीएच या आर्मी तो उनका हो सकता है कुछ चांस बन जाए। बाकी और जो S C, S T, O B C, M B C या ईडब्ल्यूएस है, जनरल है, उनका सत्तर से ऊपर है तभी आपको प्राइवेट कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटी रहेगी। आप काउंसलिंग करवा सकते हैं, आपके यदि पचपन परसेंट से ऊपर है तब भी आप काउंसलिंग करवा सकते हैं, लेकिन कॉलेज मिलने की जो पॉसिबिलिटी है कट ऑफ जाएगी उसका पूरी पॉसिबिलिटी सत्तर से ऊपर ही बनेगी। बाकी गवर्नमेंट का आपको समझ में आ गया होगा कि पचासी से ऊपर तो इनकी जाने की पूरी पॉसिबिलिटी और प्राइवेट की सत्तर से ऊपर। तो सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे कि कितनी क्या कट ऑफ जा सकती है दो हज़ार बाईस में। बाकी इससे संबंधित कोई और अपडेट होगा तो हम आपको तुरंत दे देंगे। तो इतना ही आज की वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।